केवल पढ़ने के लिए फ़िल्म कैसे बनती है? किसी भी फ़िल्म को बनाने से पहले कोई लेखक एक तरकीब लेकर आता है, फिर वह उसे एक कहानी का रूप देता है, फिर उस कहानी को फ़िल्म की पटकथा, स्क्रिप्ट या स्क्रीन प्ले में बदला जाता है। उस पटकथा को कोई निर्देशक पसंद करता है और हो जाती है जुगत शुरू। कई दिन, महीने और कभी-कभी साल लग जाते हैं फ़िल्म पूरी बनने में। सैकड़ों टेक्नीशियन, कलाकारों के अथक परिश्रम तथा करोड़ों रुपए झोंक कर तैयार होती है एक फ़िल्म। फ़िल्म बनाने की इस लंबी यात्रा के कुछ चुनिंदा पड़ाव आपके समक्ष प्रस्तुत हैं। शुरुआत होती है वहाँ से जहाँ निर्देशक ने अपनी टीम बना ली है और कलाकार निर्धारित कर लिए हैं। शूटिंग की लोकेशन ढूंढ ली है और अब बैठा है अपने सहायकों के साथ आने वाले महीनों के तूफानी काम का सामना करने। शूटिंग शुरू करने से पहले निर्देशक अपने सहायकों के साथ मिलकर कलाकारों और तकनीकी दल टेक्नीशियंस की तारीखें तय करता है। कैमरामैन फ्रेम तैयार करता है। उसे अपने लेंस में झाँक कर प्रत्येक फ्रेम के दृश्य में दिखने वाली चीजों और रोशनी का अंदाजा हो जाता है। फ़िल्म के सेट पर बड़ी आपाधापी मची रहती है। सब सहायक निर्देशक आपस में स्क्रीन प्ले की अपनी अपनी कॉपियाँ मिलाते हैं और अपने हिस्से के काम पर निशान लगा कर रख लेते हैं। शूटिंग से तुरंत पहले निर्देशक और कलाकार मिलकर एक बार पटकथा, स्क्रिप्ट या स्क्रीन प्ले पढ़ते हैं और एक रिहर्सल भी करते हैं। निर्देशक कलाकारों को दृश्य समझाता है। कई बार कलाकार एक बार में ठीक से प्रस्तुतिकरण नहीं कर पाते तो कई टेक लेने पड़ते हैं। एक क्लैप बोर्ड होता है, इस पर फ़िल्म और निर्माता निर्देशक का नाम और कौन से दृश्य के कौन से टुकड़े, शॉट का कौन सा टेक फिल्माया जा रहा है, यह सब जानकारी लिखी होती है। हर शूटिंग इस रस्म से ही शुरू होती है। साउंड रिकॉर्डिस्ट, आवाज कैद करने वाले अपने तरह तरह के माइक बिछाने की तैयारी करते हैं। इस बड़े से दिखने वाले माइक को बूम माइक कहते हैं। कला निर्देशक या मंच सज्जा विभाग फ़िल्म के सेट को दृश्य के हिसाब से सजाता है। यहाँ पर रखी जाने वाली सभी चीजों की ज़िम्मेदारी उसकी होती है। हर रोल के हिसाब से कलाकार अपना हुलिया बनाकर शूटिंग पर आता है। कमरे के अंदर शूटिंग में लाइट का बहुत महत्व होता है। किरदार एक्टर के चेहरे पर इतनी रोशनी होनी चाहिए कि उसके भाव कैमरे में स्पष्ट रूप से पकड़ में आ जाएँ।
आउटडोर शूट बाहर या खुले में होने वाली शूटिंग में लाइट्स नहीं लगानी पड़ती हैं, लेकिन सूरज की रोशनी को संभालने के लिए सफ़ेद रिफ्लेक्टर लगाने पड़ते हैं। शाम और सुबह की शूटिंग में रोशनी बहुत सुंदर मिलती है। सूरज थोड़ा मध्यम होता है और हवा ताजी। यहाँ सूरज को और मध्यम करने के लिए एक्टर्स के सामने एक जाली और लगाई जाती है। कई बार अधिक क्षेत्र कवर करने के लिए या सीन को विशेष सुंदरता प्रदान करने के लिए ट्रैक ट्रॉली बिछाई जाती है। कहने का अर्थ है कि कैमरा इन पटरियों पर चलता है। रात की शूटिंग में ज़्यादा लाइट्स की ज़रूरत पड़ती है। गाने की रिकॉर्डिंग अलग से एक रिकॉर्डिंग स्टूडियो में होती है। यहाँ रिकॉर्डिंग इंजीनियर झूम कर ताली बजाते हैं, जबकि गायक, गायिका तथा संगीतकार अंदर कैबिन में गीत रिकॉर्ड करते दिखते हैं। कई दिनों की शूटिंग और गानों की रिकॉर्डिंग से जुटाया गया सामान फिर एडिटिंग मशीन पर पहुँचता है। यहाँ उसे जोड़कर फ़िल्म पूरी होती है।